Hello guys, welcome back to your own channel all about FASTag. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप किस तरीके से क्लोज कर सकते हैं अपने FASTag को। अगर आप किसी अदर बैंक में स्विच करना चाहते हैं या कोई प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं और अब आप अपने जो टैग को क्लोज कराना चाहते हैं तो किस तरीके से करेंगे। तो सबसे पहले आपको Paytm का ऐप ओपन कर लेना है। ऐप ओपन करने के बाद आपको ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो ऑप्शन आता है twenty four into seven help and support, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ लिखा है व्यू ऑल सर्विसेज, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको ढूंढना है यहाँ पे कि FASTag का ऑप्शन कहाँ पे है। तो आइए हम ढूंढ लेते हैं यहाँ पे FASTag कहाँ पे है। तो ये रहा FASTag, तो इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लिखा हुआ है need help with non order related queries, तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ इशू कैटेगरीज आएगी जो कि इस तरीके से है, activate your Paytm FASTag using D I Y flow, issue related to FASTag profile, I want to know about FASTag, और अलग अलग इशू कैटेगरीज है। बट जो हमें लेना है वो लेना है सेकंड वाली, यानी कि issue related to FASTag profile. इस पर क्लिक करने के बाद दोबारा से ऐसे बोल रहा है ये इशू कैटेगरीज आ रही है जिसमें कि स्टेटमेंट अगर नहीं मिली तो उसके लिए कर सकते हैं, वॉलेट नहीं बना है तो उसके लिए एक्टिवेट कैसे करना है। तो हमको लेना है फोर्थ वाला, I want to close my FASTag. इस पर क्लिक करने के बाद ये कह रहा है please enter your vehicle registration number. बिना स्पेस के आपको यहाँ पे अपना व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, तो मैं डाल देता हूँ। <clears throat> ये मैंने व्हीकल नंबर यहाँ पे डाल दिया, अब मैं यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। देखिए एंटर करने के बाद इस तरीके से बोल रहा है ये, ये सारे के सारे आपसे रीज़न मांग रहा है यहाँ पे पहले तो, और दूसरा है आपका व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर जो कि आप क्लोज कराना चाहते हैं। यहाँ पे ऊपर ये लिखा गया है कि हमें बहुत दुख हो रहा है कि आप क्लोज कराना चाहते हैं अपने अकाउंट को, ऐसे जो कंपनी बोलती है। उसके नीचे जो है reason for tag closure, reason आपको देना होगा और आपका नंबर और टैग आईडी जो कि क्लोज करवाना चाहते हैं। तो नीचे लिख रखा है कि जो भी आउटस्टैंडिंग अगर कोई बैलेंस होता है तो ऑटोमेटिकली डिडक्ट हो जाएगा आपके अकाउंट से, या फिर आपको बताना पड़ेगा, आपको बताया जाएगा कि ये सेटल करना होगा उसके बाद ये टैग क्लोज होगा। तो ये नीचे कह रहा है do want to close FASTag permanently, तो मैं नो कर देता हूँ क्योंकि मुझे क्लोज नहीं करना है। इस तरीके से आपको करना है। यहाँ पे रीज़न और ये दोनों चीज़ मेंशन कर देना है। यहाँ पे मेंशन करते ही आपके टैग को क्लोज के लिए प्रोसीड कर दिया जाएगा और विद इन थ्री डेज के अंदर अंदर आपका वहाँ पे टैग क्लोज हो जाएगा। जो भी रिफंड आता है वो आपका टेन डेज के अंदर अंदर आपके अकाउंट में रिफंड आ जाएगा। कोई भी इशू आता है FASTag को लेकर तो बिल्कुल आप हमसे पूछ सकते हैं। मेल आईडी ऑलरेडी मेंशन है, कुछ नहीं समझ आता है तो कमेंट भी कर सकते हैं। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को SBCRIBE करना ना भूलें। Thank you.